कोरबा जिले में इस वर्ष एक लाख इकतीस हजार तीन सौ हेक्टेयर क्षेत्र में खरीफ फसलों की खेती की जाएगी। पिछले वर्ष एक लाख उनतीस हजार पचपन हेक्टेयर में खरीफ फसलों की खेती की गई थी। गत वर्ष की तुलना में इस खरीफ सीजन में दो हजार दो सौ पैंतालीस हेक्टेयर के रकबे में बढ़ोतरी होगी। राज्य शासन की मंशा अनुसार किसानों को अधिक से अधिक लाभ दिलाने के लिए धान के रकबे में कमी की जाएगी और दलहन तिलहन फसलों का रकबा बढ़ाया जाएगा। इस वर्ष तेरह हजार दो सौ पचास हेक्टेयर क्षेत्र में दलहन और तिलहनों की फसलें लगेंगी, जो कि पिछले वर्ष से एक हजार चार सौ छियासठ हेक्टेयर अधिक होगा। पिछले वर्ष ग्यारह हजार नौ सौ सैंतीस हेक्टेयर क्षेत्र में दलहन तिलहन फसलों की खेती की गई थी। चालू खरीफ मौसम में कोरबा जिले में धान के रकबे में दो हजार छह सौ सोलह हेक्टेयर की कमी कर पंचानवे हजार हेक्टेयर क्षेत्र में धान की फसल लेना प्रस्तावित है। इसी प्रकार धान, ज्वार, मक्का, कोदो, कुटकी को मिलाकर जिले में चालू खरीफ मौसम में एक लाख पाँच हजार चार सौ पैंसठ हेक्टेयर क्षेत्र में अनाज फसलें ली जाएंगी। इस वर्ष जिले में अनाज फसलों के कुल रकबे में भी लगभग साढ़े छह सौ हेक्टेयर की कमी होगी। उप संचालक कृषि ने बताया कि कोरबा में चालू खरीफ मौसम में दस हजार पाँच सौ बीस हेक्टेयर क्षेत्र में दलहनी और दो हजार आठ सौ तिरासी हेक्टेयर क्षेत्र में तिलहनी फसलें लगाई जाएंगी। पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष दलहनी फसलों का रकबा एक हजार एक सौ इक्यावन हेक्टेयर और तिलहनी फसलों का रकबा लगभग तीन सौ पंद्रह हेक्टेयर बढ़ेगा। जिले में चालू खरीफ मौसम में बारह हजार चार सौ बत्तीस हेक्टेयर क्षेत्र में सब्जी व अन्य दूसरी फसलें ली जाएंगी। MEDIA4SUPPORT के लिए ममता साहू की रिपोर्ट।